डियर फ्रेंट्स प्यारे दोस्तों मैं आपको reverse indicator shaft alignment के बारे में उर्दु में बताओंगा तो मैं इंग्लिश में अल्रेडी ये वीडियो बनाई भी है तो मैं उर्दु में आपको इससे हो सकते हैं आपको ज्यादा असानी हो तो रिवर्स इंडिकेटर अलाइन्मेंट की मेटरडाइज से आप एंगुलर और ऑफसेट मिस अलाइन्मेंट दोनों की कर सकते हैं एक साथ फार्मूले में आप वैल्यूस डालेंगे कुछ टैमंशन्स की और डायल इंडिकेटर क यह से आपको बताएगा कए फåंट साएट पर कितनी शिम एड़ करनी है और बैक साथ पर कितनी शिम एड़ करनी है जिस Над ですुए आपकी मिस अलाइन्मेंट और ऑफसेट भी जैंडिकेटर भेस जैंडिक हो इसदेट यदर भाइए, दोनों में जो अंकल भी हमने ख़तम करना होता है ताकि दोनों शार्ट जो है वो है. तो ये दोनों की करेक्षन हो जाएगी तो पहले ये वर्टेक्लड डिरेक्षन में करएंगे इसके बाद हम horizontal direction में करेंगे यह आपका vertical direction है ठीक है ना इसको हम vertical alignment कहा देंगे जब यह हो जाएगी तो फिर हम यह offset करेंगे horizontal alignment करेंगे तो horizontal alignment में हम यह हमें शेमोकी जबरत नहीं होती यह बोल्ट से हम इनको lose करेंगे और यह जैकिंग बोल्ट से हैं इससे मोटर हम आगे पिछे move करेंगे formula इसमें वही इस्तमाल होगा जो vertical alignment में इस्तमाल होता है तो आईए चले हम vertical alignment की तरफ आते हैं by reverse indicator alignment method इसमें हमने जो है ना यह याद रखना है कि जब हम dial indicators से alignment शुरू करें जरूरी है कि आपने short foot correction जो है ना कर ली हो पहले सबसे पहले आप short foot correction करें और उसके बाद आप यह जो है rough alignment करें rough alignment करना इसलिए जरूरी है कि अगर वो motor और pump में जैसे कि आप देखने हैं अगर ज़्यादा miss alignment है तो dial indicator की needle टच नहीं करेगी जो है ना उसकी जो क्या नाम है उसकी जो है ना पहुंच से बाइर होगा जब टच नहीं करेगा तो dial indicator needle कैसे आपको reading बताएगी तो यह needle जो है यह touch करनी चाहिए और इसको और इन में इतना फास्ता रखें कि यह उपर भी जाए अगर यह motor उपर move करें तो यह press होनी चाहिए अगर motor नीचे जाए तो यह needle भी नीचे की तरफ move होनी चाहिए यह ना इसकी range में होना चाहिए जो है ना range में होना चाहिए dial indicator की motor को ताकि आप reading ले सकें अच्छा, short foot correction क्या होती है कि अगर यह जो चारों पोर्ट्स हैं चारों जो आपके supports हैं इनके किसी के दरम्यान में gap नहीं होना चाहिए यानि चारों जो है ना सही तरीके से बैटरी हो एक टाइम पर बेस के साथ तो यह भी मैं आपको उर्दू में बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो मैं, short foot के बार में बताऊंगा और रफ alignment आप कर सकते हैं यह straight edge और filler gauge से तो आईए इसकी तरफ reverse indicator alignment की तरफ चलते हैं इसमें आपने तीन dimensions लेनी होती हैं और यह दो reading लेनी होती है एक dial indicator needle आप यह motor पे ले रहे हैं और एक dial indicator needle आप पंप की तरफ ले रहे हैं यह motor आपकी movable है, movable का मतलब है कि इसको हम उपर कर सकते हैं यह नीचे कर सकते हैं शिमों की तरफ शिमों से alignment के लिए अगर यह motor उपर है तो जाहरा आपने शिमें निकालनी होगी और अगर यह motor नीचे है तो जाहरा है आपको शिमें add करनी पड़ेंगी तो इसको हम movable unit करते हैं और इसको हम stationary unit करते हैं यह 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 पंप है तो आईए अच्छा तो अब आईए dimensions की तरफ जो हमने तीन dimensions measure करनी है फार्मूले के लिए यह value यह जो dimensions और रीडिंग्स मैं बता रहा हूं यह हम फार्मूले में डालेंगे और हमारा हमारे पास answer आजाएगा जिससे आपकी angular misalignment और offset misalignment खतम हो जाएगी तो आपने तीन dimensions लेनी है अच्छा अच्छा यह एक चीज़ on मैं आपको बता दूं कले यह जो आप reading ले रहे हैं ना रिम के उपर इधर आप zero करेंगे पिर आप नीचे आएंगे reading लेंगे इसको बी-बी करेंगे यानि इमूवेबल यूनट पर जो आप readings ले रहे हैं और जब आप reading लें तो यहां पर निशान लगा लें इस साइट पे ना और जब आप इसको रोटेट करेंगे पंप के उपर इधर कर रहा है रोटेट करके नीचे आएंगे तो इस पॉइंट को भी मोटर की कप्लिंग है इसको भी रोटेट करके नीचे आजाएं ताकि यही आपकी यह आपने लेनी है उपर जीरो करना है पर नीचे आपने इसको डाल इंडिक्रिटर को रोटेट करके नीचे आजाना है इसी तरह आपने इधर रीडिंग लेनी है उपर इधर जीरो कर लेना है और फिर आपने डाल इंडिक्रिटर को नीचे लेकर आना है यह अल्रे यानि यहां पर आपने जिरो करना है पर नीचे आना है और यह दोनों को साथ लेने की जबत नहीं है पहले आप इधर ले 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 भी त है इस नीडल तक है, यह यहां तक जो फासला है ना माइयर करना है आपने. इसको हम D1 केंगे, फिर इस इदर के लेंके इस यह आफ इदर नेचे सीघे आ जाएं है ठीक है ना ? नीचे स हैं इदर यह complac जाएं है इस 뒤에 चारव में अधर बूचर की तरफ यहाद है ठीक है न, और इसी तरह यहां से, मैं इधर निसे आजा ताह हूँ, एदर से, यहां तक डैयलिंडी किटर है, जह हु 스., आप भी यह ए, रीडिंक जो है, जिससे आप भी यह रीडिंक लेत ने हैं, इसको देखें नब तो यहां से यहां तक डिमेंशन्स महिल करनी हैं, तो यह डित्री आ गया, तो यहां से यहां तक डित्री आ गया, और यहां से यहां तक यह डित्री आ गया, ठीक है ना, तो यह आपके पास तीन डिमेंशन्स आ गई, डित्री बता रिता हूं, यहां से यहां तक डित्री बता होगी और यहां से यहां तक डी-3 होगी तो यह आपके पास तीन डीमेंशन आ गएं डी-1 डी-2 और डी-3 और आपके पास दो रीडिंग्स आ गएं बी-ए और बी-बी अच्छा यह मैं आपको फिगर में भी बिता जेते हूं यह मैंने एक यहां लीवी हैं रीडिंग्स यह जो है जो है मैं आपको बताता हूं जो है यह देखें यह इस तुड़न्स आइव डिस्कस अबाऊ इवर्शिंटिक यह मेरा एंग्लिश का वर्शन शुक्त हो गया था सुरी यह आपके बास आगे होगी अच्छा कि अगले यह देखें मैं यह उपर रखता हूं इसको इसको तांकि आपको नचरा है देखें यह मैंने दो रिडिंग्स लीव है इस दर बी आ और यह बीडी अधर जो इसकी चाहर जाब यह यह तो इसका घ। च्ब्स पनी तक चाफिस है कि और सुछ सकता है भी प्रीट आण, यह क्स की अफिस फैस में पर चाहल खोगा तो आप ये इंग्लिश का वर्शन जो है ये यूटूब पर देख सकते हैं ये भी मेरा ही है वो मैंने इंग्लिश में बनाए है अब मैं आपको उर्दू में एक्स्प्लेइन कर रहा हूँ वैल आए फिर उर्दू की दरफ वो अन हो गया था तो ये जो है इंट्रेस्टिंग अब ये देखें कि ये दो रीडिंग्स हैं बी ए बी ए है और बी बी ये मैंने लीव ही है ये बी ए और ये बी जैसे कि मैंने बताया कि बी ए जो है ये आप स्टेशनरी यूनिट पर लेते हैं रीडिंग और बी बी जो है ये आप मुवेबल यूनिट पर लेते हैं बी यह यहाँ माइनिस 30 है और बीपी प्लस 40 है और दी वन चो है यह 200 है और दी टू जो है यह 300 है और दी तरी जो है झाल झाल